कई मेंग्स्ट्री मीडिया हॉसस ने रिपोर्ट करा कि टाइम मैग्सीन में उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आधित दिनात के द्वारा की गई कुरोना वाइरस को कब करने में एफर्ट की तारीफ की है ABP, Z News, TV9, हारत वर्ष, इत्यादी कई और न्यूस चैनल ने भी इसे इस तरह कवर करा कि टाइम मैग्सीन ने अपने एडिटोरियल में उत्तर प्रदेश के सी एन की तारीफ करी है दे लॉजिकल इंडियन ने सर्च करा और पाया कि ये खबरे चुटी है दरसल टाइम मैग्सीन द्वारा प्रकाशत ये खबर आडवर्टीज में थी ना कि उनका अपना एडिटोरियल कॉंटेंट नमस्ते, मैं हूँ दो लॉजिकल इंडियन की फाक्ट्रेक टीम से यूशा और आज हम बात करेंगे कि क्या टाइम मैग्सीन ने वागई अपने एडिटोरियल स्टैंट में योगी आदलतिनात की कुरोना वाइरिस को कंट्रोल करने के मेथद्स की तारिफ करी है हमने टाइम मैग्सीन का वो आर्टिकल लिखा जिसका टाइटल था Hang in there, better times are ahead मतलब यह कि आगे अच्छा समय आने वाला है अब हमने इस आर्टिकल को देखा तो पाया की लिखा था content from उत्तरप्रदेश जबकि टाइम मैग्सीन अपनी कोई भी खबर डालता है तो उसमें byline ज़रूर होती है बूम लाइट ने टाइम मैगसीन से बात करी तो उन्होंने भी यह साफ कर दिया कि यह sponsored content था ना कि उनका editorial content न्यूज लैंडरी के माने तो यूपी गर्मेंट ने एक press release जारी करी जिसमें उन्होंने आधितनाथ की सरकार की कुरोना वाइरस पर नियंतरन पाने के तरीकों की तारीफ लिखी थी टाइम मागजीन ने यह article खुबहू उसी press release जासा ही लिखा था इसे यह साफ होता है कि यह एक sponsored content था ना कि editorial जाते जाते हैं हम आपको कोनों के बीच का difference भी बता देते हैं दर असल कोई भी media house दो तरह से content publish करती है पहला editorial जिसमें खबरे आती है जो उस media house के reporters या editors वारा file की गई होती है दूसरा होता है sponsored यह वो content है जिसको publish करने के लिए लोग पैसे देते हैं यह content verified नहीं होते यह ठीक उसी तरह के हैं जैसे news channel पर कोई product advertisement आ जाए जिसके अच्छे या बुरे होने की जिमेदारी उस news channel की नहीं होती है वो बस पैसे लेते हैं और इनाज को चला देते हैं उमीद है आपको यह video अच्छे लगी होगी इसी तरह कि किसी भी image, video या news के पीछे का सच चानने के लिए आप हमें हमारा WhatsApp नमबर है 6364 00343 इस video को देखने के आप सभी का धन्यवाद